Hello everyone, so today I am going to discuss with you something regarding time management and prioritizing tasks and managing your activities. So let's understand की problem क्या है? अभी बहुत सारे students, बहुत सारे लोग जो कुछ भी बड़ा अचीव करना चाहरे हैं, कुछ भी टार्गेट सेट करना है, उनकी सबकी एक problem है की social media distractions इतने ज़्यादा हो गए हैं कि हम ना चाहते हुए भी अपना time waste कर रहे हैं. और example हमने Facebook पे एक वीडियो देखना शुरू किया and auto suggestions की वज़े से हम देखते ही चले गए. या हमने YouTube पे कोई भी वीडियो ओपन किया और उसके बाद automatically हमारे पास list of videos आ गए और हम because वो same interest area के होते हैं तो हम उनको देखते रहते हैं और हमारा time waste होता रहता है. तो इसका एक solution निकाला है students ने या बहुत सारे लोग इस solution को निकालते हैं वो क्या करते हैं कि उन्होंने अपने phone से YouTube का app delete कर दिया, Instagram का app delete कर दिया, Facebook delete कर दिया, account deactivate कर दिया, बहुत सारे लोग WhatsApp से भी चले जाता हैं. Believe me, these are the things जिससे काम नहीं चलेगा. क्यों नहीं चलेगा, let's understand that as well. तो होता क्या है? जब मैं इन सब चीजों के बारे में सोच रहा था, तो ये तीन movie titles मेरे दिमाग में आए, दिल तो बच्चा है जी, दिल क्या करें, and दिल है कि मानता नहीं. Now this is a task for all of you. जब आप लोग वीडियो पूरा का पूरा देख लेना, end तक जरूर देखने के बाद, if you understand the context, तो उस context से related, जैसे मैंने ये तीन title लिखे हैं, अगर आपके दिमाग में कोई नया title आता है, तो please put it in the comment section. I would love to hear from you, कि आप लोगों के पास ऐसा कौन सा movie title है, हो क्या रहा है, why I have written these three titles, why I have quoted these three movies, जो हमारा मन है, वो exactly ऐसे ही behave करता है, हम सोचते हैं, रात में सोने से पहले सोचते हैं, कि कल हमने इतने targets रखने हैं, हमें ये करना है, हमें वो करना है, हमें top करना है, हमें top 10 rank लानी है, हमें ये competition meet करना है, या जो भी targets जिसके भी है, but the moment we start our day, the moment we start doing something, because of this, the way mind behaves, कि हम अपना time waste करते चलेगा, इससे बचने का क्या तरीका है, चो इससे बचने का तरीका बहुत ही simple है, जैसे बच्चे होते हैं, उनके साथ क्या करना होता है, उनकी भी अपनी एक demands होती है, उनकी भी अपनी एक जिद होती है, कि यहीं करना है, यहीं करना है, तो हम क्या करते हैं, हम उनसे rewards के basis पर बात करते हैं, ठीक है, यह वाला काम finish करो, उसके बाद तुम जाके movies देखना, यह वाला काम finish करो, फिर जाके cartoon देखना, हमें भी अपने मन को ऐसे ही train करना है, तो हमें stop नह आपका दिल जो है वो get it get it get it के चक्कर में परिशान कर देगा आपको and then there will be thousands of ways through which you will waste your time तो हमें करना क्या है I'll give you four pointers उनको follow करोगे तो अपने आप ये सारे distractions खतम हो जाएंगे करना क्या है let's understand सबसे पहले तो हमें अपने tasks decide करना है टास्क को बड़े level से शुरू करना है एक बहुत बड़ा objective होगा for example जैसे मैंने कहा कि top 10 में rank लानी है या 100 percentile लानी है या अगर कोई 10th class का बच्चा है तो 10c gpa लाना है 12th class का बच्चा है तो कोई competition बीट करना है चाहे वो engineering हो चाहे वो law हो चाहे वो medical हो कोई भी entrance exam बीट करना है उस बड़े से task को सब tasks में divide कर दो अब सब tasks क्या होंगे let's say मैंने कहा कि मुझे 3 languages सीखनी है और उसमें मैंने देखा कि okay I have to read 3 books for a particular language इस 3 books को भी further divide करो तो तुम यह देख सकते हो कि ठीक है इसके 3 chapters अगर मैं रोज पढ़ता हूं तो मेरा यह काम जो है यह finish हो जाएगा अब यह क्या हुआ यह daily task में divide हो गया तो हमें क्या करना है हमें अपने इस बड़े task को daily tasks तक लेके आना है drill down करना है लेकिन start यहीं से करना है अगर daily task बनाना शुरू करोगे पहले तो objective पे कभी नहीं बहुँच करोगे तो पहले objective decide करो और फिर उसको दीरे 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 नीचे लेके आओ और daily task पे आओ अब क्या करना है हमें हमें अपने daily tasks को पहले finish करना है plan ahead का मतलब क्या है plan ahead का मतलब यही है कि पहले से जब बड़े objective को सोचोगे तो उस हिसाब से तुम अपने year को तुम अपने month को उस हिसाब से allocate कर सकते हो तो हमें सबसे पहले तो बड़ा सोचना है plan ahead करना है उसके बाद हमें daily tasks तक अपने आपको लेके आना है जब हम daily task पे आ गए उसके बाद भी हमको अपने day की planning जो है वो भी सही करना है हमें क्या करना है मानलो मैंने यह decide किया कि तीन chapters पढ़ने है तो अब यह तीन chapters अगर इसके साथ और कोई dependency नहीं है मतलब यह chapters मैं कभी भी पढ़ सकता हूँ तो try to finish it first thing in the morning आपका सबसे पहला काम क्या होना चाहिए अपने इस task को finish कर लो यह क्यों ज़रूरी है क्योंकि अगर यह नहीं करोगे तो फिर पहले 10 बजे से टालोगे 5 बजे तक फिर 5 से 8 बजे तक फिर कहोगे late night पढ़ेंगे और फिर उस दिन का task दूसरे दिन पे second day पे second day का task weekend पे और इस तरीके से यह टलता रहेगा तो हमें क्या करना है हमें first thing अपना task finish करने ना है उसके बाद क्या करना है once you finish your task then it is the time to reward yourself so schedule time for those distractions अब distractions हमेशा negative नहीं होते हैं please हमेशा समझो there are positive distractions as well for example कोई extra curricular में participate करता है कोई football केलता है कोई let's say design करता है कुछ इस तरीके के बहुत सारे distractions है जो आपके primary area से related नहीं है आप पढ़ाई कर रहा हो आप किसी competition की त्यारी कर रहा हो तो उसमें आपका football केलना या dance सीखना या कुछ इस तरीके के activities जो इस primary task से related नहीं है I'll put it under distractions only but these distractions are positive distractions तो उनके लिए time schedule करो चाहे वो negative हो चाहे positive हो आपका जो भी distraction है उसके लिए time schedule करो once you finish your task then it is the time for rewarding yourself अब क्या होगा जो ये task है आपके जो body है आपके जो body में hormones निकलते हैं तो बहुत ही different तरीके से behave करती है body क्या होता है जब आप अपने tasks को finish करने लगते हो जब आपने objective को achieve करने लगते हो तो धीरे धीरे body and distractions से खुद को अपने आप अलग करती रहती है I am giving you an example इस वीडियो को जितने लोग भी देख रहे हैं या जो लोग देखेंगे अगर उन्होंने gym किया है और actually किया है मतलब अगर उन्होंने कोशिश किया है कि मुझे healthy रहना है, fit रहना है और gym regularly जाते हैं So I have seen people और उनके साथ अगर आप अपने किसी दोस्त के साथ भी जाओगे और कुछ oily खाओगे, unhealthy खाओगे तो वो खाएगा ही नहीं उसका मन ही नहीं करेगा जो craving है वो खतम हो गई विकास बॉड़ी यह देख रही है कि मुझे fit होना है So जब वो रोज जिम जा रहा है रोज अपने आपको physically train कर रहा है तो जो यह distractions हैं Like eating something which is unhealthy बॉड़ी अपने आप उनको हटाती रहती है और वो distraction दीरे दीरे हट जाते है खतम हो जाते है तो आपको आपको उनको stop नहीं करना है Give it a time अपने आप वो खतम हो जाएंगे So just follow these four advices और दीरे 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 within a month or two months you will see that you have started becoming more productive and more positive So guys this is the time to reward yourself and feel good because you have watched the video till end Thank you for watching it Please like, share and subscribe to our YouTube channel और अपने सभी दोस्तों के साथ अपने घर में जिनको जिनको भी जानते हो सबके साथ शेर करो because everyone in their life needs to concentrate and everyone wants to avoid these distractions Thank you guys We'll come up with more such videos Please do not forget to comment in the comment section about the movies जो भी movie का नाम इस context से related आपको लग रहा है For example दिल है कि माता नहीं दिल क्या करें दिल तो पच्चाये जी Put it in the comment section I'm waiting for all those comments and if you liked it or if you have anything which you didn't like please put it put that as well in the comment section Thank you guys Have a nice day